लेकिन पहले शुरुवात करते हैं इस सेशन की एक रिपोर्ट के साथ हाई टेक रथ पर सवार समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव और उनके समर्थकों की ये भीर ये बताने के लिए काफी है कि यूपी में मुकाबला इस बार बड़े जूर का होने वाला है ये नरेंद्रमोती और स्पियम योगी के निशाने पर भी मुखित तौर पर अखिलेश यादव ही है मतलब साफ है कि बीजेपी भी यूपी में अखिलेश यादव और समाजवादी पार्टी को भी चुनावती मान रही है विजय रत यात्रा के दस चर्णों में वो योगी सरकार को हर मोर्चे पर विफल करार दे रहे हैं समाजवादी पार्टी ने नारा दिया है कि 22 में बाइसिकल अखिलेश ने कुछ इस अंदाज में अपनी सरकार बनने का भरूसा जटाया अखिलेश जानते हैं कि उनका मुकाबला बीजेपी की मजबूत चुनाव मशिनरी और बीजेपी के बड़े दायरे वाले हिंदुत्व बोर्ट बैंक से है इसलिए वो ज्यादा से ज्यादा छोटे दलों को अपने साथ में रहे हैं बश्य में जैन्त चौधी के राष्टी लोगदल और पुरब में ओम प्रकाश राजभर की पार्टी समेत आधा दर्जन से ज्यादा दल समाजवादी पार्टी गडबंधन में है जाचा शिवपाल यादाव की पार्टी को भी अपने गडबंधन में शामिल कर लिया है वो इलाके के हिसाब से मुद्दे उठा रहे हैं देश की इतिहास का सबसे बड़ा विधान समाचुनाव अभी से बहुत रोचक होने लगा है अखिलेश के पास भी अपनी पिछली सरकार की उपलब दिया है लेकर ये देखना दिल्चस्प होगा कि माफिया के साथ साधगांच और मुसल्मानों के तुष्टी करन के योगी के आरोकों से वो कैसे मुकाबला करते हैं और छोटे छोटे दलों के बले बले महत्वा कांक्षी नेताओं के साथ सीट बठवारे को कैसे साधेंगे एजिंडा उत्तर प्देश में ऐसे ही तमाम सवालों को लेकर समाजवादी पार्टी के राश्य अत्याक्ष अख्लेश यादव का सबसे बढ़ा इंटर्व्यू शुरू होता है आप बो इस शेशन का खिलेश जी नाम है बाइसाइकल कितनी दूर कितनी पास सवाल तो पहला मेरा यह है बीजेपी कहती है फरक साफ है आप कहते हैं बीजेपी साफ है बीजेपी कहती है सबाजवादी पार्टी इस बार 2017 से भी हाफ है यह तो बात नारे की है जी कि हम सभी पॉलिटिकल पार्टी नारे दे रहे हैं लेकिन जनता इस बार पूरी तरीके से तैयार है भारती जनता पार्टी से जानने के लिए कि जो जो उन्होंने वादे किये थे आज उनके वादे कितने पूरे हुए इसलिए मैं साथ उनका संकल पत्र लेकर के आया हूँ जो संकल पत्र है जी यह भारती जनता पार्टी का है 2017 का उस समय जिस समय इने जनता के बीच में और चुनाओं में जाना था सबसे बड़ा और पहले पन्ने पर जो लिखा उन्होंने वो कहा सरकार बनने के बाद 2022 तक किसानों की आय दोगुनी हो जाएगी जब भारती जनता पार्टी जनता के बीच में जाएगी किसान उससे सवाल पूछेंगे कि क्या किसानों की पैदाबार की आय दोगुनी हो गई है कि नहीं हो गई है और वो हिसाब लगाएंगे पिछले भारती जनता पार्टी की सरकार में जो महगाई कितनी बड़ी है जब किसान देखता है कि उसकी कमाई आदी हो गई है और महंगाई दुगनी हो गई है तो उसकी तरक्की नहीं हो रही है इसलिए ये तमाम सवाल वो है जो बुनियादी सवाल है जिनका जवाब भाधिंता पार्टी को देना है क्योंकि भाजिन्ता पार्टी के पास इन सवालों के जवाब नहीं है, जनता इन्हें नकार देगी और आपने देखा होगा, इनका सांसत, बिधायक जनता के बीच में कूटे जा रहे हैं, क्या कोई पॉलिटिकल पार्टी ऐसी हो सकती है, जिसके बिधायक और सांसतों को दौ चुनाब शुरू हो गया, तरीकों का ऐलान हो गया, पांच राजियों की तारीकों का ऐलान हो गया, दस को नतीजा आएंगे, दस मार्च को नतीजा आएंगे, सपा कह रही है होली लाल रंग की होगी, बीजेपी कह रही है कि होली भगवा रंग की मनेगी इस बार, एक स्वाजवादी पार्टी ने हर रंग को जोड़ा है इसलिए इस बार हर रंग की हो ली ओगी होली वही अच्छी होती है जो सब रंगों की हो यह एक रंगी लोग इस बार जाने वाले हैं एक सवाल आता है कि अपनी पार्टी के एक स्टार कंपेनर है बड़ी मशिनरी है कैसे लड़ेंगे इस चुनाव को जंता लड़ रही है जंता देख रही है कि भारती जंता पार्टी के डेबल इंजिन सरकार ने क्या दिया है और आप तो एक बहुत इमांदा निस्वक्ष पत्कार हैं आप अगर बोट डालने जाए तो क्या सोचेंगे आप आपके भी मन में कुछ सबाल आएंगे ताब मेरा वोट जानना चाहरे है मैं बोट नहीं आना चाहता हूं मैं आपके मन से यह जानना चाहता हूं कि जब आप बोट डालने जाएंगे तो आपकी प्राथेमिक्ता क्या होगी आप क्या सोचेंगे क्य बिजली सस्ती हो क्या सडक अच्छी हो बारती दंददा पार्टी ने का गड़ा मुख सडक होंगी मैं चाहता हूं किदनी होंगी इंसन्तार örपा ने एक खबर पड़ी है बुलंच शेहन में और यूपी में जानवन ने मार दिया साण ने दोडा के मार दिये परिबार की एक सदस को सबसे ज़्यादा घटना इस तरह हो रही है एक्सिडेंट्स हो रही है यह साण दोडा करके मारा यह उत्तप्रदेश हो गया मेरा जो सवाल था, वो मूलता ये था कि अखिलेश यादव, अकेले स्टार कैमपेनर अपनी पार्टी में, बीजेपी की एक बड़ी टीम है, चुनाव की प्रॉपर मेशिनरी है, आपने कल एक इंटेव्यू में भी कहा कि ये डिजिटल रैलियों पे जो जो नॉर्मल रैलिय इस पर रोक लग गई है, इसके अलावा डिजिटल प्लाट्वर्म जो होंगे, उसे छोटी पार्टियों को नुकसान होगा, क्यों आप कहने हैं, बीजेपी कह रही है कि आप घबरा रहे हैं, डर रहे हैं, ये केश्यम ओर्या ने बोला, ये उन से मत पूछे, समाजवादी पार्टी वो है, जिसने 18 लाग से उपर और लगबग 20 लाग लैप्टॉप माटने का काम उत्तरपरदेश में किया था, और शायद जो बोलने हैं, वो लैप्टॉप चलाना नहीं जानते, अभी तक तो मैं सोचता था कि हमारे बाबा मों खिवनती जी नहीं जानते हैं, अभी किसान को जरूरती खाद, क्या खाद उपलप्स करा पाए, खाद किसी किसान को नहीं मिली, जब वो किसान को खाद मिली गई तो उसमें 5 किलो की चोरी हो गई, उसका जवाद सरकार के पास क्या है, जिस दिन से समाजवादी पार्टी ने तै किया, कि 300 यूनिट फ्री बिजली होगी, उसी दिन सरकार क्या कह रही है, कि हम अपने बिजली के बिल आदे कर देंगे, क्या ये भारती जनता पार्टी मुझे बताएगी, इसका मदभी बिल कम कर सकते थे, जान बूच करके गरीबों के और आम लोगों की जेब पर डाकर डालें लें, जान बूच कर करेंगे आम लोगों का, इसका मतलब ये है कि अगर आज 50% सस्ती बिजली करना है, इसका मतलब ये है कि ये सस्ती बिजली दे सकते थे, लेकिन सस्ती बिली नहीं थी, इनकी नियत साफ नहीं है, और नियत साफ इसलिए नहीं है, कि हमारे मुख्वंधी आज तक बिजली के का सबसे इमांदार सच्चे पतकार आप हैं निस्वक्ष पतकार हैं और कम से कम आपको तमाम वो आकलन करना चाहिए कि विजली के कारखाने किसने बनाए मैं नाम गिनाता हूं मैं क्योंकि मुख्षमंति-जी भी आयें इसके बाद उन्हें जवाब देना होगा लैलितपुर में 3-2-6-60 सुपरिटिकल थर्मर प्लान्ट समाजी सरकार में बना इसके बाद हर्दवागन्ग में सिक्सिटी सुपरिटिकल प्लान्ट बना एटा में प्लान लग रहा है 3-2- अधियाद में एक प्लांट लग गया था पिजली का तो यह तमाम बिजली के कारखाने जो लग रहे थी यह सरकार अगर लगा देती तो उत्तर प्रदेश के किसानों को आम लोगों को और वहादियों को इतने महंगी बिजली नहीं देनी पड़ती लेकिन इन्होंने कोई रू पर जो है वो बड़ी पार्टी यह जादा मजबूत है आपका इशारा बीजेपी की तरफ था वो इसलिए था अभी दो दिन पहले एक भारती जंता पार्टी के उसलिए पदादिकारी भी है पार्टी के उन्होंने जूट तस्वीर ट्वीट की अब उनको करोड़ों रुपय मिलता होगा? क्योंकि जिस पैकेज के साथ वो बैठे होँगे, जिस पैकेज के साथ वो पार्टी में, वो करोड़ों रुपय लेते होँगे। करोडों سے कम मैं तो नहीं काम करते होंगे। बीझेपी कहती है, उनक्या सब निश्ठा से काम करते हैं पैसो के लिए यह उत्तरपदेश की जनता जानती है कि उत्तरपदेश का 6 लाग करोड को बजट था आज भी उत्तरपदेश की सबसे जादे बिजली बहेंगी हैं सड़क में गड़े हैं इतने बड़े पैमाने पे नौजमान कभी ब्रोजगार नहीं भटके होंगे जितने भादिन दपाड में डेवल इंजन की सरकार ने वो मैट्रो को आगे नहीं बढ़ा पाए जो समाजवादी पार्टी ने स्विक्रित की थी कानपूर की मैट्रो वो समाजवादी सरकार में स्विक्रित वही पूरी हुई है आगरा में वही काम चला है जो समाजवादी पार्टी की सरकार में स् सब्सक्राइब और आज के समय के हिसाब से लोगों के लिए सुविदा है इन्वाइमेंट के लिए भी सुविदा है लोगों को आराम से पहुंचने का मौका मिलता है तो हमने तो कंप्लीट कर लिया इसके साथ साथ जहां कई भी मेट्रो बनी है हजारों नौज़मानों को नौकरिया मिली है हजारों इंजिनर्स को नौकरी मिली है अगर आप लख्लू का ज़िए लेंगे केबल मैं अभी कानपुर को अधार नहीं करते हैं उन्हों ने यह पार्टी से बड़ा जूट कोई नहीं बोल सकता क्या वो यह सुईकार नहीं करेंगे कि जिस समय मैट्रो का कानपर का शिनाने सुगा था उन्हीं के सांसद मुर्ली मनोज जोशी नहीं थे जो आज देश के वाइस प्रेजिडेंट हैं वो उस समय उस भभा के मंत्री थे वो मं अब मैं मंच पयए थे मैं मनच बश'd था उस स्मय के वाइस प्रेसिडेंट थे आप ट्थर लगवाने का काम करते हैं काम हम करने का काम करते हैं समाजबाद इसका मतल Buddha, मैं जूट बू ला था तो उनके लों सदस्त थे उनके सांसद और उड़र उनके वाइस प्रेसिडें को नौकरी मिली है कि एस्टिया लखनू में आया कि छी हजार से जाले लोग नौकरी कर रहे हैं अच्छी डिग्री हासिल करने वाले कंपिडर इंजिनियर्स मैं सरकार से जानना चाहता हूं उसको क्यों नहीं आगे बढ़ाया जो सेमसिंग का प्लांट जो समाज़ारी सरकार म लोग ने जिसको एक्सिपंशन दिया था वो तो लगके तैयार हो गया वहां नौकरी मिल नीमिनी रोजγάर मिल इस सरकार ने जो वादे किये थे आप भी मुख्यमंतरी और मया वत्ही कहती थी मेरे कामों कम वीटा योगी जी कात रहे है पॉलिटिक्स के अंदर क्रेट तो ए मोई प्रोजेट श्र कर रहे थे कर रहे थे जा उद्धा उद्धार नीस किया जो सपना नहीं वह ए इस सरकार के पास अगर सपना सपना देखने में और उसको रियलिटी में उतारने में तो फरक होगा ना, इस सरकार का विजन अगर होता, यही गुम्टी के किनारे हम बैठे हैं, जी, ये एक्जेम्पलरी काम हो रहा था, कि शेहर के अंदर गुम्टी साफ बैठी, और नजाने कितने गुम्टी के किनारे ठेले लगाने वाले, और काम करने वालों को नौकरी वो भी काम ठब कर दिया अजकर तो आपको सपने भी बहुत आ रहे हैं तो भगवान कृष्ण भी आपके सपने में आए कोई नया सपना आया आपको जो आप सोच करके सोएंगे जी अक्सर उसके सपने आपको आते हैं जी और सोने से पहले में एक वार रिवीजन करता हूँ अपना जो सोने से पहले एक वार रिवीजन करेगा या खुश होगा या दुखी होगा मैं बहुत खुशी में सो जाता हूँ और फिर सुबह उट करके फिर काम करता हूँ और मैं शर्थ के साथ कह सकता हूँ कि हमारे बाबा मुख्यमंत्री को नीन नहीं आ रही होगी आज कर ने क्योंकि जब वो पीशे मुड़के देखते होंगे तो देखते होंगे कि बताओ हमें तो ऑक्सीजन देनी थी हमने सड़कों पर ऑक्स छोड़ दिये लेकि लेकिन आप ऑक्स तो समझते ना किसको छोड़ बिल्कुल बिल्कुल क्योंकि बाद में दुभारा बोलना हूं हमारे लोग समझ नहीं पाए थे एक एक जब चाहिए थी तो यह ऑक्सीजन नहीं देपाई और हमारे बाबा मुख्यमंदी सड़कों पर ऑक्स चोड़ दिये यह ऐसे मुख्यमंत्री हैं अच्छा एक इंधा टंगा उनिकी भूवी मत्रा में किया था हूं कäre यजे वू लोग हैं जिनके उपर दंगों के मुख्यमंत्य इंधे हैं हमारे बाबा मुख्यमंदी पर खुद hummingे थे सवाल दंगों का नहीं है और अगर दंगे के याकड़ें आपको निकालने हैं तो बावा मुख्वंती जब आएं तो उन्हें NCRV का डेटा दिखाईए कि आखरका दंगे उनकी सरकार में कितने हुए हैं क्योंकि मैं कहूंगा तो बात नहीं स्विकार करेंगे लोग लेकि क्या इनकी सरकार में दंगे नहीं हुए क्या इनकी सरकार में फिक इंकाउंटर नहीं हो रहे हैं क्या इनकी सरकार में कस्टूडियल डेथ नहीं हो रही यह वो सरकार है जो ठोकोरा से चल ली है सबसे ज़्यादा नैशनल हुमराइट कमिशन ने अगर नोटिस किसी को दिये है तो यही सरकार है और सबसे ज्यादा अस्वरच आगर कहीं पर बेटियां बेहने हैं माता हैं तो उत्तप्ण सरकार में शपनें बागवान कुछण डा यहां बीजेपी तो खोलके कह रहे हैं कि आयोध्या हमने तयार कर दी और अब मत्रहकि बारी में आप क्या कह रहे हैं यह मत्तुरा की बारी में आप साथ है कि समाजवादी पार्टी समिधान और देश के कानून के साथ है जी भारती जंता पार्टी इन तमाम मुद्दों को बोट के लिए उठाती है आज हम उनसे जानना चाहते हैं उत्ता प्रदेश में साड़े चार साल मे प्रशुराम आप को वोट के लिए नहीं कर रहे हैं यह बात फिर अधूरी नहीं इसलिए मैं ने कहा पूरे देश में सबसे निस्वक्ष पतकार आप हैं और एक निस्वक्ष पतकार से मैं उम्मीद करता हूं कि वह पूरी बात जरूर रखेंगे क्योंकि बीजेपी के लो तो अकसर हमें सुनने को मिलता है और अख़वारों में पढ़ने का मिलता है कि कभी यहां से लड़ेंगे कभी वहां से लड़ेंगे एक किसी विक्ती ने सपने में उनके आये और उन्होंने पत्र लिग दिया और उसके लिए बीजेपी ने की थी अगर भग्वान किसी के में कोई नी कोई आता है सवाल यह है कि मुख्यमंती जीओ को टिकेट नहीं दे रहा है इससे बड़ा दुर्भा क्या हो सकता है यह पर आपको लगते योग है दितनाद को टिकेट का खतरा है आप टिकेट मांग रहे हैं तभी तो पत्र लिखाए रहे हैं खबर तो है वह यह लेकिन बीजेपी क्तिकेट देगी उनको बीजेपी तो देकी टिकेट टिकेट व नहीं ले सकते हैं उन्हें बीजेपी से टिकेट मांगनी पड़ेगी यह एक बाद नाशने पड़ेगी की विल्च constitution है बीजेपी तमाम सीने लोग दुखी हैं उन से परेशान हैं कि किसको उन टूपर बठा दिया जिस उत्रपदेश बरबाद कर दिया आप आप कहां से लड़ने जा रहे हैं चुनाफ मैं पार्टी पे छोड़ता हूं आपकी भी तो पार्टी फैसला कर रही है लेकिन तो उनकी भी पार्ट mercury मैं टिकेत नहीं मंग रहा है। मैं पार्टी बेशाद रहाओ कि पार्टी मुझे चुनाल लडाना चाथी है, उनका मत अगोर होगा कि चुनाल लडूं या चुनाल लडाऊं। कि लेका मन क्या है सवाल यह है अपका मन क्या है अपको प्राइश का चुनाव यह बड़ा चुनाव है और देश का चुनाव होने जा रहा है आपने देखा कि जैसे बीजेप को हार सताई पूरे देश की निताया आने लगे दिल्गी को आने लगे समाज़ादी पाड़ी का एक विजहरत चला जंता का जो समूरतं देखा भार्ण। अगला सवाल मेरा आपसे यह है कि बीजेपी कह रही है कि अब क्योंकि वोटो कि 2014 में 2017 में समाजवादी पार्टी को हार देखनी पड़ी 2019 में भी हार देखनी पड़ी अब इसको हिंदू वोट बैंक याद आने लगा है क्या कहना जाते है क्योंकि आप जब आप मुख्यमंद्री थे आप कुम्भ में तब तो नहीं गए थे लेकिन 2019 में गए आप तो बदलाव तो आप में भी आया कुछ जिस समय समाजवादी सरकार थी उस समय कुम का एयोजन हुआ था कम पैसों में हुआ था और हावर्ड जैसी ने एप्रिशेट किया था और पूरी स्टडी करकर के एक किताब बनाई थी किस तरीके से एक सिटी क्रियेट होती है और किस तरीके से एक सिटी को डिस्मेंटल कर दिया जाता है कुम के समय पे भी मैं गया सादू संतों से व्यृत्टिकत मिला थितला थितला है अब कपड़े प्ञ obtained ने कर सकता त अब जब भी इस नाना लिया तो कपड़े उतार करें यस्तना लिया आप मैंने कई लिया है आप ने चाहे भार गंगा लुटन कर आ unhappy आ जब आज आ एगीश एगे मών है आप प्रधानवंतिए नियाומ किसी भी निया हमारे मुखमंथी निया Saraonter कर वीडियो निकालिये कैसे सिनान कर रहे थे वो गंगा में जब कुम्ब में गए थे तो कैसे सिनान कर रहे थे सवाल इस बात का नहीं है सवाल इसका इस बात का है क्या मां गंगा की सफाई हुई क्या मां गंगा साफ हो गई क्या यमुना नदी साफ हो गई जो गंगा में जुड़ती है क्या गुम्तीर नदी साफ है जो गंगा में जुड़ती है क्या काली नदी साफ हो गई क्या हिंडन नदी साफ हो गई सवाल ये क्योंकि भादी जिंदापाटी ने कहा कि देश की सभी नदियां हम साफ करेंगे और मां गंगा को साफ करेंगे आज बताएं कि मां गंगा कितनी साफ हो गई आपने छोटे दलों को साथ ले लिया अपने आपके चाचा शिफाल यादव भी आपके साथ आ गए है वो अपने सिंबल पर चुनाव डढ़ेंगे या आपके सिंबल पर चुनाव डढ़ेंगे सबी चेती दलों को सात लने का काम किया है और चेती दल अपने ही सिंबल पर चिनोर रणेंगे। अगला सवाल मेरा यह है क्रिजिपकर तहीं किसा अपने काफी लेने आ जाती है। करेडिट नहीं लेना चाहता हूं, उनको सच्छा ही बताना चाहता हूं प्रजयक्ट पर आप हाथ लगा रहे हैं, यह समाजवादियों प्रोजयक्त अंगे जरी भी कि और की झिरा है, शाजवादियों ने शुरू कि देटी। निए किया मेट्रो बन जाती हमारे बाबा मुकहिंत जीन ने कढ़ें लिए अब तो विदाइत हैइं दस्तारी को जा रहे हैं सुने मैं उन्हों टिक्ट भी भूक पर लिए भी से तो अगर जो टिकेट बुक कर रहे हैं तो मेट्रों में कहां बैठेंगे गोरखपुर में उन्होंने पहला वादा किया था कि वह मेट्रों बना देंगे गोरखपुर में आज साड़े चार साल पूरे हो गए क्या मेट्रों बन गई उनकी लेगे कि कुछ काम नहीं हुआ विभ्यापन जूटा है इनके विकास की विख्यापन जूटे हैं हम लोग वह दिख्याप्र अच्छा जब देखाना था तो इन्होंने कलकात्या कर दिखाया जब इन्होंने विघ्यापन विजूटे दिए हैं कैसी सरकार है जो विग्यापन जूटे देती हो इनके विकास की तस्विर जूटी है क्या आपको लगता है कि भारतिय जंटा पार्टी जिस तरह की राजनीती कर रही है यह सबाल मैं आपसे इसलिए पूछ रहा हूँ और क्योंकि आप इस देश के सबसे बड़े सुबे में बीज़ेपी के खिलाफ लड़ रहे हैं बीज़ेपी जिस तरह की राजनीती कर रही है उसने आपको अपनी राजनीती को बदलने पे मजबूर कर दिया है बारती जनता पार्टी ने जनता को जूट बोला और उसका उधार है उनका संकल पत्र आप कोई पन्ना पलट करके देख लीजिए कुछ भी पूरा नहीं किया होगा जनता को लगा कि ये काम पूरा करेंगे नौजमानों को लगा कि उन्हें नौकी रोजगार मिलेगा लेकिन जिस सरे की सरकार बनी है उसमें कहा नौकी रोजगार है इन्होंने बड़े बड़े इंवेस्टमेंट मीट किये इसी लखनो शहर में बड़े बड़े इंवेस्ट सपटी है प्रदान मंतरी आए लेकिन क्या investment आया इंका investment की नाम पर केवाद जूटी तश्वीर अमेरिका से आ गई फैक्ट्री की investment का इनका one district one product इस डिस्टिक गा-प्र अगे जा रहा है तो 2019 में आपका सपा बसपा का गड़ बंदन होने के बाद ये लोग समव में कैसे जीद गए भारती जनता पार्टी ने डीजल पेट्रॉल महंगा करके गरीबों की जेव काटी और अमीरों की तिजोरी भरी इतना ही बड़ा काम किया नहीं अगर बीजेपी कुछ काम नहीं कर रहे थी डबल इंजन की सरकार फेल थी तो 2017 में ये जीद गए आप ने बोला 2019 में कैसे जीद गए जनता ने आप और बसपा मिल गए इनका जो जूटा परचार था उसका मुकाबला समाजवादी लोग नहीं कर पाए लेकिन इधर साड़े चार साल में इनके जूटे परचार के साल लगातार समाजवादी पाटी लड़ रही है लेकि जूट कैसे पगड़ा गया इनका हम अब बताते हैं उधार देते हैं इस बर यह आपको क्यों भरोसा ऐसा समय बड़ा बल्वान होता है जी और समय इनका साथ नहीं दे रहा उधारन इन्हों ने कोशिश की भारति दिंटापाटी ने किस समाजवादी इत्र बनाने से सेमती होई औन्होंने का कि समाजवादी इत्र जिस ने बनाए उस वैपारी पर हम छहपा मारेंगे इंकम टैक्स का अधिर समय कैसा हमारा साथ दिया कहे इनका डिटीटल इंडिया से लोगया इस व्यपी किया इनोंने छहपा मारा वो उनीज नहीं का व्यपी था वो इत्र बढने वाला नहीं था जिसके यहां 200 करोड रुपए निकले रुपए निकला जिसके कहते हैं आज भी कहने हैं सरकार के लोग और दिली से जो आईटी सेल के हैड हैं वारते जंदाबाटे के वो एक तस्वीर हमारी पोस्ट करते हैं वो कहते हैं यह प्यूज यह वह है वो क्या थे बिना होमवर के मैं यह बात नहीं कहता हूं जी अगर होमवर्क मेरा सही है तो मैं जानता हूं कि वो क्या थे और सोच यह क्या जूट पहला है उन्होंने हमारी तस्वीर लगा दी ग्रासे और तस्वीर में लगाया कि यह पुश्वराज जन के साथ वही व्य अब मैं बोल सकता हूं कि पुश्पराव जैन को आप अपनी पार्टी में रखे या निकाले मेरे पार्टी के हैं मैं सुख्र कर रहा हूं लेकिन आप निस्वक्ष पत्कार हैं और देश के उन पत्कारों में गिंती होती है जो इमांदार पत्कार हैं तो मैं यह आप जानना मेरे पत्नी के साथ तस्वीर लगा रहा है कि पुश्प राज जैन के साथ प्यूश जैन भी है याद रखे वो भी याद रखना चाहिए उसको भी अगर वह इंजिनियर है तो जूटा इंजिनियर है जूटा इंजिनियर है वह अच्छा एक बताएए आप कह रहे हैं कि वो या तो तब आप से तब आपने सही बोला था या अब आप सही बोल रहे हैं देश के मैं सब के नाम नहीं लेना चाहता हूं चुनाव में जा रहा हूं सबसे दुश्वनी ठीक नहीं है जी एक आद दो सरह तो ठीक है जी मैं यह जानना चाहता हूं मैं जब सुबह उठके आया जब सबसे पहले मैंने हिंदी का अमर जाला ख़वार उठाया और अमर जाला के फ्रण्ट में मैंने देखा कि इत्र वेपारी के घर पर च्छापा पड़ा वही इत्र वेपारी है जो समाजवादी पार्टी का इत्र कोई रिष्टा नाता नहीं है लेकिन तब तक देश के सभी चैनल यह कह चुके थे कि समाजवादी इतर जिसने बनाया था जो समाजवादी पार्टी के करीब है उस व्यक्ति के चापा पड़ा है उस समय मुझे कहना पड़ा और हमने तो केवल यहां नहीं देखा है तब हिला प्रफूरी में चापा मार रहे हैं अखिले अखिले जी एक बात बताईए जैसे कल डिकलेर हुआ चनाओ आप कहरें आप कहरें वह बीजेपी का आदमी था जिस पे चापा पड़ा यह आपने आदमी पर अगर चापा डलवा रही है अगर इंकम टेक्स डाल रहा है चापा इसका मतलब इंकम टेक्स डिस्पक्स है यह सवाल बहुत अच्छा पूचा यह सवाल आपने बहुत अच्छा पूचा जी मैं इसमें कहना चाहता हूं जी डिजिटल इंडिया की गलती थी वह क्यों थी कि दोनों का नाम मिस्टर पीजेन है दोनों एक महले में रहते हैं दो अपने इंकम टेक्स के लोगों को जाना था कन्योज पुश्वराजेन के हां और चले गए वो फ्यूजेन के हां दिखें आपके पास तो काफी जानकारी है लेकिन एक सवाल एक सवाल मेरा जो प्रधान मंतरी ने बोला कि भर-भर के नोट में ले हैं अब उसका क्रेडिट क होम मिनिस्टर, देश के बित बंतरी, उत्तव अदेश के मुख्यमंती तो आज भी कहते हैं, तमाम चैनल, तमाम अखवार, मैंने एक अखवार का नाम लिया आपको, कि उसके फ्रंट पेज़ पेच पे शपा, लेकि उसना माफी नहीं मांगी, क्या उस अखवार ने खबर उस अखवार ने माफी क्यों नहीं मांगी, क्या हमसे गल्ती हो गई हमने गलत नाम चैनल, समाधी पाटी से, क्यों उस अखवार ने माफी नहीं मांगी, उस अखवार को माफी मांगनी चीए थी, क्यों अखवार ने माफी नहीं मांगी, इसलिए प्रधान मंती जी को भी ल और अधी आपकी स्ट्राइटेटेस की जनता चाहती है जी कि यहां पर सरकार बदले यहां की जो मुख्हिया थे उन्ohon ने उट्रपदेस को बिरबाद कि मोदीजे थी काम कर रहे है सवाल उनका नहीं है सवाल है उत्रपदेस के मुख्हुन तरीय बदले जाएंगे करें नहीं बदले जाएंगे और जो बचाने वाले आ रहे हैं वह भी नहीं बचा पाएंगे क्योंकि अक्सर क्योंकि आपने बचाने की बात करीब प्रधानमंत्री की बात हुई हाली में बहुत सीरिस इंसिडेंट हुआ है प्राइम मिनिस्टर की सेक्यूरिटी में बड़ा लाप्च हुआ है पंजाब के अंदर आप उस पर क्या कहना चाहते हैं मैंने अपनी बात रखी थी और उन्येजर है कि अजय तिन कानून क्यों लाए गए थे और तीन काले कानून क्यों बापिस हुए और कंसे कम जो 700 किसांद शेहिद हुए उनके बारे में उस्षिधांजरी जरूर देते क्या आपको लगता नहीं है कि प्रधार मंति की सेक्यूरिटी को थोड़ा लाइटली लिया गया और पाकिस्तान का बॉर्डर दस किलो मीटर दूर था जैसा केप्टेन अमरेंदर सिंग ने बोला मनीश दिवारी जो कॉंग्रेस के निता है फॉर्बन आयन वी मिनिस्टेरों ने बुला कि प्राइम मिनिस्टर फ्लाइओवर पे थे दस किलो मीटर बॉर दूर था एंबुश लगा के उनको टार्गिट किया जा सकता था मतब क्या आपको लगता नहीं है बड़ा सिक्यूर तो लेकिन अगर प्रढ़न मंती है तो कम से कम उस समब जरूर जाना चीह था जहां खाली कुर्सी थी मैं किशान उंगा कि अगली यमार खाली कुर्सी हो तो प्रढ़न प्रण पार्ण बंद है तो बताये औरों की स्प्स Pakistan ने कि यह उनके पास जवाब इसका आज मुख्यमंत्री आएंगे तो जरूर पूछूँगा मुख्यमंत्री जवाब देंगे वो खुदी सिकूर्टी अटाते हैं जी अगला अगला सिकूर्टी देते हैं लेकिन क्या आपको लगता है यह सीरियस लैप्स हुआ है और कॉंग्रेस को इसकी जिमेदारी तहह करनी चाहिए कि शवाब यह कि क्या बीजेपी लोगों की सिकूर्टी नहीं हटाती पर पर्धान मंत्री की और लोगों में तो फर्रक है ना पर दानली की सीकूर्टी पर्याप्त है मैं तो निवेदन करूंगा किसाननों से कि जब कभी खाली कुर् अब पंजाब सरकार पर क्या कहना चाहते हैं पंजाब में हमारी रादने कोई दल नहीं है लेकिन मैं यह कहूंगा किसान भाईयों से अगली वार खाली कुरसी हो तो प्रधान मंतिजी को रोखें नहीं को कम से कम भाशड देने का मौका दें अब प्रधान मंतिजी की पर कुछ टिपड़ी करने में भारती जंता पाठी से जानना चाहता हूं यह तीन काले कानून क्यों लाए गए थे और क्यों बापिस ले लिए उन्होंने और क्या बादेंटा पाठी ने लोगों की सीकुर्टी नहीं है उत्रप्रदेश में बीजबी कहती है कि माफियाओं को तो हमने साफ कर दिया आज मुख्यूंती जाया उसे पूछे मुकतार अंसारी के परिवार को सपा में आपने ले लिया आज पिए जिनकों मैंने लिया उन पर कोई मुकदमानी ने लिया और भादेंटा पार्टी बताए कि उन्होंने माफियाओं को क्यों खुली छूट तो पैंसे को आपने बोला तो विदाई से मुझे आदाया आपने बनारस जब प्रधान मंत्री थे और आपने बोला कि अंतिम समय में बनारा जाते हैं उसके बड़ी कॉंट्रोवर्सी होगी थी आज आप उस पर कुछ प्रस्ट्री करद देना चाहिए वो मैंने कहा था कि सरकार का आखरी वक्त है इसलिए कहा मैंने सरकार का मतलब था मेरा मेरा किसी व्यक ब्विधतान को कभी नहीं करेंगे आज भी किसानों का गंणा बकाया है पैसा बकाया है किसानों का और महांगी बिजली दिए यह पहले ही फेस पर किसान जो पहले चड़ का चुनाव है किसान अपने मां संवान के लिए बोड डालेगा और भार्ति जन्ता पारटी का पहले अपने नेता के कह हुए बात को और उन्हीं के नेता ने जो किताब लिखी वो जरूर पढ़नी चाहिए जी चलिए योगी अजितिनात ने इस पर बोला कि जो लोग जिन्ना का समर्थन कर रहे हैं वही लोग तालिबान का भी समर्थन करते हैं योगी जी ने ये बोला अब हमारे बाबा मक्रंती जाने वाले हैं वो जाएं गोरकपुर में जो कहना चाहें वो कहें बैठ कर चलिए अब मैं आपको एक बाइट भी सुनाऊंगा और दिखाऊंगा और मैं चाहूंगा कि आप उस पर अपनी परतिक्रिया दे ओवेसी साहब आपसे काफी नराज रहत तो इनकी नाराजगी की वज़ा क्या है उत्तर प्रदेश की जनता एक बार पुने समाजवादी सरकार बनाने जा रही है कि आपको मुसल्मानों का वोट चाहिए लेकिन उनके साथ निखड़ा होना चाहते हैं समाजवादी पार्टी ने और जब भी समाजवादी सरकार बनी है मुसल्मानों भाईयों के लिए जितना काम कर सकती थी उतना काम किया है और आने वाले समय में उनके साथ कोई भेदवाम नी होगा कोई अन्यानी होगा क्या आपको लगता है कि ओवेसी को भी हक है चुनाव लड़ने का क्योंकि लोगतंतर है जैसा लेकिन ओवेसी की एंट्री से आप और भाउजन समाज पार्टी जब बीएसपी के रिप्रेजेंट्री आएंगे तो उनसे भी सवाल पूछेंगे आप परिशान है आपको लग करके उत्तर पदेश से भाजनता पार्टी का सफाय होगा और दल क्या करने हैं उसके बारे में हम विचार नहीं करते हैं गढ़बंदन हो सकता है ओवेसी से आगे जाकर अब गढ़बंदन का समय खतम हो गया जी क्योंकि चुनाव की तारीक है आगी है चौदे तारीक के बा पुर्वांचल को साथने के लिए राजबर को साथ लिया है पश्चिम में जेंट चौधरी को साथ लिया है अब 2019 में जो फॉर्मुला आपने अपनाया था आपको लगता है वो फॉर्मुला फेल हो गया इसलिए छोटे दलों को साथ लेकर आये हैं बड़े दलों के साथ अ बढ़ जाएंगी उत्तव देश की जनता बदलाव के साथ साथ विकास चाहती है उत्तव देश की जनता चाहते है कि यहां के लोगों के लिए खुशाली की योजनाय बने किसान का भाला हो नौजमान को नौक्री रोजगार मिले जो पढ़ाई चौपट हो गई है जो बच् लाज मिलना चीए वो नहीं मिल पा रहा है जी चलिए अब आपने लाल टोपी डाली हुई है तो सवाल तो मुझे पूछना पड़ेगा ये लाल टोपी से भारते जनता पार्टी को विधान सभा के सदन में प्रधान मंतिरी ने बोला ये जो लाल टोपी वाले ये रेड अल लाज बताती है समाजवारी सरकार जिस समय थी गूलस को क्या स्वाक्षण चीन्जिच्ज डें जिससे पुलिस कामका अच्छा करें तो सबसे बड़ी समस्या पुलिस के पास ये थी कि उनके पास संसादन नहीं था अगर कहीं उन्हें जाना है दविश में पुलिस को कहीं मौके पर पहुँचना है तो उनके पास परियार्थ, इंफ्रासेक्चर और गाड़ी नहीं थी सबसे पहले समाजवाजी सरकार ने रिस्पॉंस सिस्टम दिया और मुझे याद है कि विभाग के जो वरिष्ट अदिकारी थे, जो टेक्नोलजी को समझते हैं उनको मैंने नियॉक भीजा था, कि नियॉक की पुलिस किस तरीके से काम करती, वो देखकर के आए उसके बाद हुस्टन देखकर के आए कि पुलिस कैसे काम करती है, उसके बाद सिंगापुर का रिस्पॉंस सिस्टम कैसा है, वो देखकर क्या है उसके बाद यहाँ पर क्रियेट किया गया, जो डाइल हंडेड है, मैं यह कह सकता हूँ कि बेश का सबसे बहतर डाइल हंडेड रिस्पॉंस सिस्टम दिया इसी तरह पुलिस एज जगे बैठ करके काम कर सके वर्ल्ड क्लास पुलिस हेड़कॉटर दिया कितने प्रमोशन देने थे प्रमोशन दिये पुलिस को जो मदद कर सकते थे सरकार ने मदद की उस समय समाजवादी ने लेकिन जिस तरीके से भाते जनता पार्टी ने पुलिस से काम लिया है जी पुलिस को कबारा कर दिया है नोंने आप किरें पुलिस को कबारा कर दिया पुलिस सिस्टम से काम नहीं कर रही है आप किसी भी पुलिस से पूछेगा किसी विवाग से पूछेगा क्या डायल हंडेट सबसे अच्छी सहूलियत थी पुलिस के लिए के नहीं थी बीजेपी का अभी में पास खबर आए ये बीजेपी ने आरोब लगाया कि सफा बसपा की सरकार में नौइडा में साथ हजार करोड रुपे का घोटा लला हुआ था कि यहां जैंतक की तूजी में कि तना भाला बताया धाला भार्टे जिंघ्यापाइड के लोगों ने और तूजी में इतना भाड़ा तानला हो गया तो क्या हुँ ऊसके बार यह पार्टे जंटा पार्टी एंस पताने एक माफिा को लेकर आप कहते हैं कि यह योगी जो है वो बाहु बली नहीं है वो बजरंग बली को याद करने वाले है भारती जन्ता पार्टी केवल जूट के परचार कर रही है कानू वरस्ता का अगर आकड़ा देखना है NCRV के आकड़े निका लिए अगर वो आकड़े हैं तो वो बता रहे हैं कि क्या हो गया है मैं इनसे जानना चाहता हूँ हातरस की बेटी जैसी घटना दुनिया में कहीं हुई हो तो बता दीए हातरस की बेटी के साथ जो किया भार्टे इंता पार्टी की सरकार में क्या दुनिया में किसी बहन ये बेटी की साथ ऐसा हुआ होगा क्या वो लोग भूल गए होंगे बुलंचेर का सुबोध इंस्पेक्टर जिसको मारा था क्या उसके परिवार को नयाय मिल गया जो लई थी पैसा हुआ पर कितना समय लगा DMSP गए और उसके परिवार को धंगारे थे कि एफाइल ने लिखाई ये मुख्यों जी जी के छेत में यह हो रहा था जब विपक्ष ने दवाब बनाया और उसके परिवार के लोग खड़े हो गए तब जाकर के थोड़ा बाद न्या मैं क्या जवाब दू ऐसे लोगों का मंदिन निर्मार जब सुर्रीम कोडने कह दिया है तो मंदन निर्मार कोई भी नहीं रोग सकता अगर powerful क्योंकि सुपरीम कोड के फैसले के बाद मंदिर बन लाए वो कहते हैं आप रोड़ार ढालने की कोशिश करेंगे अगर आएंगे तो समाजवादी लोग वह हैं जो कम समय में काम पूरा करते हैं एक्सिरेश बे बनाना था 22 महीं ने मुझाए दिखा दिया लखनों की मैट्रो बनी थी रिकॉर्ट टाइम में मैट्रो बनी चलिए अगर समाजवादी लोग तो रिकॉर्ट टैम में बनाते ये जान बूझ करके भाजिन दबाड़ी के लोग मी बना रहे हैं और वहां के वल घुटाला करना चाहते हैं क्या रजिश्टियां बताएंगे कि लोग बताएंगे कि नादिकारियों ने रिश्टियां वहां पर चलिए बापको एक और मैं बा अगला राउंड जो है चलिए बाइट प्लेट प्लेट जी को योगी जब पुर्सत हो यह सब जानने पढ़ने की बारा बज़े सोके उठेंगे दो बज़े तयार होंगे चार बज़े अपने मित्र मंडली के साथ बैढ़ जाएंगे छे बज़े फिर सैक्लिंग के लिए न आपका जवाब क्या है आप से मैं आज उनका इंट्रीवू होने के बाद कॉल करूंगा उनका कोई ऐसा नमबर दे दीजिए जो मैं डारेट मिला हूं उने तो कम से कम उन्हें उठा के बताओं कि मैं कितने बज़े उठता हूं अगर नहीं सबाल उठने का नहीं है जी मेरे क्योंकि बावा खुद सोते हैं आपने देखा नहीं कि एकांत में जाने एकांत में क्या करने हैं सोजाते हैं जाकर करके कि एकांत के लिए दो घंटे के लिए जा सकते हैं तो एक योगी है तो ध्यान लगाते होंगे देखिए मुझे बड़ा दुख है कि हमारे बावा मुख्यंदी पे कोई मित्री नहीं है वो हमारे लिए कि मित्र मंडली अरे मित्र होना तो अच्छी बात होती है हमें दुख है कि बावा योगी जी पर कोई मित्र नहीं है और कौन माल लेगा इनकी बात आज के समय पर बारे बजे कौन सो लेगा कैसे मुख्यमंतरी नहीं बताओ मेरे करीब के लोग या जितने लोगे वो जानते में कितने बजे उड़ जाता हूं पांच बजे उड़ते हैं सुबह आपने एक इंटेवी बोला था आप चार बजे उड़ते हैं साड़े तीर उड़ते हैं निए वो तो इसलिए था कि कोई बता रहा थे कि मुख्यमंतरी जी इतने बजे उड़ जाते हैं तो मैंने का मुझे उड़ते हूं तो सचाहिक बजे कितने बजे इसको इता तर्शेंस को रखा हुआ हूँ चुनाओ तक मैं मुख्यंतरी आवाज को फोन करके जगा दिया करूं कि मैं जग्या हूं कि कल से सुबह फोन करूंगा और वैसे पी में जब दूर नहीं है मैं आपकी जानकाई दिन में खड़ा होकर कि चिला दूआ कि मैं जग्या हूं तो वो जान जाएंगे तो सभी आप अभी किसी को बताएंगे निकितने बज़र उसको गॉप नयों थाज़ियर। क्या नए करते हो जब योगी नि तो और वह सुब़ चार बज़र जाते हैं इसी और योगी वह है जो दूसरों का अपना नुक समझे क्या हमारे मुख्यांती दुख समझते हैं एक नौजवान आया होगा अगर अपने हग के लिए यहां लाठी खाएं 69,000 वाले मैंने बच्चों को देखा है कितनी बार अपमाने तो करें लाठी का करें गए कितनी बार नौजवान यहीं पर आकर के धर्णा दिये लाठी का करके गए कई हमारी बहने न्याय के लिए अपनी एफाई लिखाने के लिए आहां तुम्धात तक करने के लिए यहां मुखंदी आवास नहीं क्या दुख समझते हैं लोगों का यह अगली अगली एक एक और राउंड है उसमें तस्वीरे कुछ दिखाएंगे एक तस्वीर मैं आपको दिखाना चाहता हूं आप उस पर अपनी राए ज़रूर लखें तीन तस्वीर हम आपको दिखाएंगे पहली तस्वीर बिग पिक अच्छी बाते बाहर जाते हैं घुमने तो इनको बाहर जाने का बाहर से सीख के आने का सीख के आना चाहिए अगर मैं दुनिया से बाहर ना जाता तो शायद में रिवर्फरंड नी बना पाता क्यों मैंने दुनिया के अच्छी से अच्छी जगे देखे कि रिवर्फरंड कैसे हैं तो मैं सीख सब्सक्राइब आपकी नए साल पर बात हुई रहों जी मैंने बात नहीं की नहीं हुई तो लिए अगली तस्वीर भी मैं दिखा देता हूँ और अगली तस्वीर कौन से यह देखते हैं इस पर क्या कहना चाते हैं फिलेज जी यह आश्रवाद नहीं इस बार इस बार इनका आश्रवाद चाहिए पिछली बार पूरा सयोग किया मैंने तो इस बार आप की आप आपको सब्सक्राइब जितना सयोग हो सकता है सयोग समाजवाद ने किया और इस बार मैं अपील करता हूँ कि अम्बेट करवादियों समाजवादी मिलकर के इस बार देंता पार्टी का तो गडबंदन नहीं कियो नहीं अगर आश्रवाद चाहिए था तो गडबंदन नहीं कर लेते आप इंसे वह वो गडबंदन तूट गया चलिए अब एक और तस्वीर आएगी ये ये शुनाफ के अंदर बड़ी महतफूर तस्वीर बन गई है वह इत्र और आप क्या कहना चाहते हैं कम से कम हमारे पास वो लोग हैं जो इत्र बना रहे हैं जो कम से कम खुश्बू देने वाले लोग ह जो भाईचारे की खुश्बू है अरे भारते दिनता पार्टी के पास तो ऐसी भी इत्र नहीं है ये बदू वाले लोग हैं दुर्गंदन की इने इत्र पसंद नहीं है लेकिन वो कहते हैं ये भेस्टा चार का इत्र है इन से ज्यादा बड़ा ज्हूंट कोई बोल नहीं सकता चलिए आकरी सवाल ये आपका जो इंटेव्यू है ये इलेक्शन अनॉस्मेंट के बाद पहली बार हो रहा है तो ये सवाल जरूर मैं स्टेशन का नाम यह आप शाइकिर चला रहे हैं आप देखे और कितने जु सकता है उत्तवपर्जिस की जनता समाजवादी पार्टी के साथ जितने गडवन्दाने मिल करके 400 सीटे भी जीत जाएं और बाद पस्टे छोड़ें कि छोड़ें बीजिपी के लिए तीन सीटे भीजिपी क्या हैंगी विपक्ष के लिए अब विपक्ष तेह कर ले कितनी चीए उनको वह पे कॉंग्रेस भी है भाजपा भी है यह जाद और क कि लोग इसलिए मैंने का पहले चरण का चुनाओ किसानों के मांन संबान का चुनाओ है उनके गन्य के भुक्तान का चुनाओ है यहां अब प्रदेश की जनता बीजेपी को हटाना चाहती है आज ये बिजली का बिल क्यों हाफ कर रहे हैं अच्छे एक बाद सारे चार्ट साल का पैसा वाफिस करेंगे गया लड़कियों की शादी की उमर 18-21 हो रही है इसके पक्षमें आप इसके खिलाप हैं पार्टी का जो स्टेंड है वो यह है कि 21 साल जो उमर की गई उसके सहमत हैं साथ ही साथ बेटियों को नौकरी भी तो दो आप जी चलिए बहुत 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 शुक्रिया आपने अपने समेधिया हमें और न्यूज 18 के मंच पे आए थाइंक यू सोबाट अखिलेश जी आप पर क्या फिर दिखेगा मोदी का दम या शेत्रियत दिगज बिगाड़ेंगे उनका खेल देखिए सबसे पड़ा तंगल में पांच राच्यों के जुनाव की हर हल चल जुनाव के सबसे भरोसे बंद न्यूज चैनल पर क्योंकि